में। और khan sir ने दूसरी कहानी वहां पर बताई कि एक लड़की उनके कोचिंग में आती है और कहती है, सर शाम वाली बैच सुबह में कर दीजिए, क्योंकि शाम को मैं किसी के घर झाड़ू पोछा करती हूं और उससे जो पैसा आता है उसी से मैं फीस देती हूं। और khan sir तब वहां पर भावुक हो गए।
शायद से गए उन्होंने कहा।
khan sir को आज के कुछ साल पहले लगभग 108 करोड़ रुपए का ऑफर दिया गया था और कहा गया था कि आप आकर पढ़ाइए, हम आपको 108 करोड़ रुपए में जो है डील करते हैं।
हाँ। हाँ। एक साल का।
एक साल करीब कितने का था मुझे नहीं पता, लेकिन khan sir वहां पर मना कर दिया।
हाँ।
उन्होंने कहा कि मैं बना हूं गरीब, असहाय, पीड़ित, मजदूर, मध्यम वर्ग के बच्चों के लिए।
आज हम बात करने वाले हैं उसी khan sir का जो कि हर एक छात्रों के दिलों पे राज करते हैं और आज फिर एक बार बिहार के लोगों और छात्रों के दिलों पे राज कर रहे हैं। जी हाँ, वही khan sir जिनके नाम को लेकर बहुत सारा विवाद चलता रहता है, उसी पे बात करने के लिए हमारे साथ ravi bhatt जी। khan sir का नाम तो सुने होंगे आप।
बहुत अच्छे तरीके से ये वही khan sir हैं जिनके कोचिंग संस्थान पर, पटना के, के कोचिंग संस्थान पर हमला किया गया था कुछ असामाजिक तत्वों द्वारा, लेकिन khan sir कभी झुके नहीं, कभी डरे नहीं, कभी रुके नहीं और आज उन्होंने मुंबई में जाकर अपना जो है परचम फहरा दिया है और khan sir की चर्चा जो है पूरे देश में हो रही है, क्योंकि khan sir जिस kapil sharma show में जाकर अपनी बातों को बता रहे हैं वहां पर बड़े बड़े बॉलीवुड के सेलिब्रिटी जाते हैं अपनी फिल्मों का प्रमोशन करने के लिए, लेकिन khan sir अपनी फिल्मों का प्रमोशन और अपनी कोचिंग का प्रमोशन करने के लिए नहीं, बल्कि देश के गरीब बच्चों का दर्द बयां करने के लिए गए थे।
हाँ हाँ। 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 हाँ।
और जब उन्होंने तीन ऐसी कहानी सुनाई तो वहां पर बैठे तमाम ऑडियंस के साथ साथ kapilsharma और इसके बाद vivek Bindra जैसे लोग भावुक होकर वाह वाह बोलकर ताली बजाने लगे।
हाँ। हाँ।
ऐसे महान टीचर पर हमें गर्व है कि वो बिहार के लाल हैं, पटना के लाल हैं और पटना का नाम जाकर पूरे देश में kapil sharma show पर जाकर पूरे देश में अपना नाम रोशन कर रहे हैं।
हाँ।
जी,
अच्छा, khan sir पे को ऑफर भी दिया गया था कि मेरे कोचिंग संस्थान में आकर पढ़ाइए।
शायद से khan sir को आज के कुछ साल पहले लगभग 108 करोड़ रुपए का ऑफर दिया गया था और कहा गया था कि आप आकर पढ़ाइए, हम आपको 108 करोड़ रुपए में जो है डील करते हैं।
हाँ। हाँ। एक साल का।
एक साल करीब कितने का था मुझे नहीं पता, लेकिन khan sir वहां पर मना कर दिया।
हाँ।
उन्होंने कहा कि मैं बना हूं गरीब, असहाय, पीड़ित, मजदूर, मध्यम वर्ग के बच्चों के लिए।
हाँ। हाँ।
और khan sir ने बताया उस कहानी में कि जिस यूपीएससी की फीस जो है लगभग ढाई लाख रुपए हुआ करती थी, khan sir ने उसकी फीस जो है साढ़े सात हजार रुपए कर दी।
हाँ।
अब देश का कोई भी बच्चा जो है यूपीएससी की तैयारी महज साढ़े सात हजार रुपए में कर पाएगा, वो भी khan sir के संरक्षण में।
हाँ।
और khan sir ने दूसरी कहानी वहां पर बताई कि एक लड़की उनके कोचिंग में आती है और कहती है, सर शाम वाली बैच सुबह में कर दीजिए, क्योंकि शाम को मैं किसी के घर झाड़ू पोछा करती हूं और उससे जो पैसा आता है उसी से मैं फीस देती हूं। और khan sir तब वहां पर भावुक हो गए। उन्होंने कहा मैं इंडिविजुअल यानी किसी एक एक इंसान के लिए तो जो है बैच शेड्यूल तो नहीं कर सकता हूं, लेकिन इस कहानी का जिक्र करते हुए khan sir उस कोच कपिल शर्मा के शो में जो है भावुक हो गए और तमाम लोग उनके इस महान कार्य को तालियां बजाकर स्वागत किया और वहां पर तमाम लोग बैठे जो लोग थे वो भी भावुक हो गए।
हाँ।
तीसरी कहानी सुनाते हुए khan sir ने यह कहा कि एक लड़का फीस लेकर आता है और मैं कह, मैंने उससे पूछा कि ये फीस कहां से लेकर आए हो, तो बोलता है सर आपके पास पढ़ते हैं और सुबह मैं नदी में जाकर बालू निकालता हूं, बालू इस तरफ से उस तरफ लेकर जाता हूं और बालू को बेचकर उसमें से जो पैसा आता है उसी से मैं आपकी फीस देता हूं।
हम्म।
khan sir तो नहीं भावुक हुए, लेकिन वहां पर बैठे तमाम लोग जो है भावुक हो गए और ये तीन कहानियां khan sir को kapilsharma के शो में महान बना दिए हैं।
हाँ।
तो ऐसे khan sir जब तक नहीं होंगे तब तक देश के बच्चों का विकास हो ही नहीं सकता है। आज शिक्षा को सर व्यापार बना दिया गया है और बहुत सारे लोग जो है मोटा मोटा पैसा लेकर बड़ा बड़ा विज्ञापन देते हैं और विज्ञापन का पैसा स्टूडेंट से लेते हैं और बच्चों के भविष्य को बर्बाद और बदनाम करने का काम करते हैं।
हम्म, हम्म। हाँ। हाँ।
तो ऐसे अध्यापकों को सीखना चाहिए जो मोटा मोटा पैसा लेते हैं, उनको सीखना चाहिए khan sir से। और khan sir का यही कारण है कि पूरे देश में तूती बोलती है और 20 मिलियन, लगभग 20 मिलियन लोग जो है, 2 करोड़ लोग उनको यूट्यूब पर जो है फॉलो करते हैं।
हाँ।
कई कई लोग तो कहते हैं कि khan sir को प्रधानमंत्री का सलाहकार बना देना चाहिए, राष्ट्रपति का सलाहकार बना देना चाहिए, रक्षा मंत्री का सलाहकार बना देना चाहिए।
हाँ।
आ, कई आ, लोग कहते हैं कि बिहार का मुख्यमंत्री उन्हें बना देना चाहिए, लेकिन मैं मैं तो कहूंगा कि उनको कुछ भी मत बनाइए, बस उनका उनको khan sir ही रहने दीजिए, क्योंकि जब शिक्षा का स्तर बढ़ेगा तो तमाम लोग राष्ट्रपति के सलाहकार और प्रधानमंत्री के सलाहकार बन जाएंगे।
हाँ।
khan sir khan sir को ही रहने दीजिए।
अच्छा, khan sir को लेकर काफी ज्यादा विवाद भी होता है, नाम को लेकर।
हाँ, वही लोग हैं। हाँ, तो वही लोग हैं जो हिंदू मुस्लिम करते हैं और वही लोग हैं जो khan sir की बराबरी नहीं कर पाते हैं।
हाँ।
khan sir अगर किसी चीज को लेकर देखिए, तुमको भाई पढ़ाने पढ़ने से मतलब है या जाति और धर्म जानने से मतलब है?
हाँ।
अब बताओ, पढ़ने से मतलब है तो जाति और धर्म में क्या रखा है बताइए ना।
पढ़ने से मतलब है। तो ये हाँ।
डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को मिसाइल मैन कहा जाता है, तो आज उनकी वजह से हमारा देश जो है काफी तरक्की किया है मिसाइल के क्षेत्र में, आधुनिकीकरण विज्ञान के क्षेत्र में।
हाँ।
तो अगर इतना ही किसी को है तो कलाम साहब के ऊपर भी, धर्म के ऊपर आप लोग को राजनीति करनी चाहिए।
हाँ।
लेकिन कहीं ना कहीं लोग अपनी राजनीतिक रोटियां सेकने के लिए उनका जाति, धर्म, नाम, सरनाम, उम्र जानने का प्रयास करते हैं और उससे किसी छात्र को फर्क नहीं पड़ता है।
हाँ।
उससे khan sir के चेहरे पर और उनकी काबिलियत पर निखार आता है।
अच्छा, बहुत सारे विद्यालय आप भ्रमण करते होंगे, वहाँ पे देखे हैं कैसे घूसखोरी किया जाती है, राशन में कटौती की जाती है, बच्चों के साथ भविष्य के साथ खिलवाड़ किया जाता है।
बिल्कुल खिलवाड़ किया जाता है।
उनको सीखना चाहिए कि नहीं khan sir से?
बिल्कुल khan sir से देखिए, khan sir जब से आए हैं शिक्षा की परिभाषा बदल गई है। सस्ती शिक्षा, सब तक शिक्षा, और बड़ी सहज भाषा में, देसी अंदाज में, ठेठ स्टाइल में जो है किसी को, किसी भी बच्चे को बेहतर तरीके से आ, सब चीजें समझा देना, यही khan sir की का उद्देश्य और उनकी प्राथमिकता, और यही khan sir को जो है महान और उनको सब टीचरों से अलग बनाता है।
हाँ। यानी कि बिहार में अब आईपीएस आईएएस बनना आसान हो गया है।
बहुत आसान हो गया है। बताइए, khan sir खुद बता रहे हैं कि ढाई लाख रुपए फीस हुआ करती थी यूपीएससी की, जो सब देश की सबसे बड़ी परीक्षा है, उसको उसकी पढ़ाई के लिए ढाई लाख फीस देना पड़ता था, लेकिन उन्होंने महज साढ़े सात हजार रुपए उस फीस को क्या कर दिया है।
हाँ
तो कितना उन्होंने न्यौछावर किया, इसको इस बात से आप अनुमान लगा सकते हैं, कहाँ ढाई लाख और कहाँ साढ़े सात हजार।
हाँ हाँ। देखिए हमारे साथ रवि भट्ट जी थे जो कि बता रहे हैं अब बिहार में शिक्षा का क्या, देखिए अब बिहार में आईएएस और आईपीएस बनना आसान हो गया है क्योंकि khan sir के आने से। और khan sir ने शिक्षा के क्षेत्र में ऐसी क्रांति ला दी है जिससे बहुत सारे छात्र जो है पढ़ लिख कर देश की सेवा कर सकते हैं। जाते जाते क्या कहना चाहिएगा?
बस यही कि सच्चे अच्छे लोगों का, सच्चे लोगों का जो है सम्मान कीजिए आप लोग। और khan sir सच में क्रांतिकारी इंसान है और उन्होंने शिक्षा में परिवर्तन लाया है। तो मुझे ये बात पता है कि अगर उनके पदचिन्हों पर लोग चलेंगे तो देश में क्रांति जरूर आएगी। उनके पढ़े हुए बच्चे जो है कुछ ना कुछ अलग जरूर करेंगे।
जी बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद। जय।